Hello friends, welcome back. I hope all are doing well. So हम बात करेंगे pc jeweller शेयर के बारे में। करंट प्राइस है 33.60, माइनस फोर पॉइंट नाइन फोर परसेंट का दिया है नेगेटिव रिटर्न लास्ट सेशन में। शेयर है एएसएम स्टेज 1 में, 52 वीक हाई है 104 एंड 52 वीक लो है 18। फंडामेंटल्स की बात करें तो क्लियरली सेइंग नेगेटिव है। ईपीएस है माइनस टू पॉइंट सिक्स टू, पी है माइनस ट्वेल्व और आरओई है माइनस थ्री पॉइंट जीरो फोर। ज्वेलरी सेक्टर से बिलोंग करता शेयर है, सबको पता होगा फ्रेंड pc jeweller शेयर के बारे में। बहुत इंपॉर्टेंट ऑफिशियल अनाउंसमेंट आई है जो आपको ज़रूर पता होनी चाहिए। दो इंपॉर्टेंट ऑफिशियल अनाउंसमेंट है जो आपको ज़रूर पता होनी चाहिए इस शेयर के बारे में। सो सेवन्थ फरवरी को अपडेट आया है, update on intimation of recovery legal action against the company by the consortium lender. तो जो भी लेंडर्स हैं वो लीगल एक्शन लेना चाहते हैं, रिकवरी करना चाहते हैं अपने लोन अमाउंट की। तो आप समझिए मोस्टली कंपनीज ने लोन लिया होता है तो ये उसकी रिकवरी से रिलेटेड है कि वो अब कुछ लीगल एक्शन लेना चाहते हैं। बैंक्स के लिए भी अपडेट है। बैंक्स के नेम बताऊंगी कुछ। IDBI bank, Indian, Indian bank, bank of India and Karur Vysya bank have also issued their loan recall notice to the company. इन्होंने, इन बैंक्स ने, इन चार बैंक्स ने कंपनी को डेफिनेटली लोन दिया है, तो उन्होंने भी लोन नोटिस को जारी कर दिया है कंपनी के लिए। सो अब आप आई होप समझ चुके होंगे, मैंने आपको बहुत इजी लैंग्वेज में समझा दिया है। दूसरा अपडेट 14 फरवरी को आने वाला है इनका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट, तो डेट नोट करके रखिए 14 फरवरी। सितंबर में कंपनी कैसी है? सितंबर में कंपनी को प्रॉफिट हुआ है 73 करोड़ का, जून में प्रॉफिट था 59 करोड़ का। तो अब देखना है दिसंबर में कैसा प्रॉफिट आता है, जो कि हमें 14 फरवरी को पता लग जाएगा। प्रमोटर होल्डिंग कितनी है शेयर में? 54% के आसपास प्रमोटर होल्डिंग है, पब्लिक की होल्डिंग है 45% के आसपास। नेक्स्ट टारगेट फ्रेंड्स, तो डाउन ट्रेंड में थर्टी रुपीज का टारगेट लेके चलिए एंड अपर साइड में थर्टी फाइव रुपीज का लेके चलिए। लेकिन जो ये न्यूज आई है लेंडर से रिलेटेड, लीगल एक्शन से रिलेटेड, इसकी वजह से आपको शेयर में करेक्शन होता देखने को मिल सकता है, तो शेयर थर्टी रुपीज तक जा सकता है। सो दो अपडेट दोनों मैंने आपको बता दिए। Still if you have any query related to pc jeweller share you can ask me in the comment box. अगर आपको किसी और शेयर से रिलेटेड भी कोई भी कंफ्यूजन है तो भी आप पूछ सकते हैं। So friends, this video is only for educational purpose. अपनी हार्ड अर्न मनी को कहीं पे भी लगाने से पहले खुद से रिसर्च करना बहुत जरूरी है, हमेशा करिए तब इन्वेस्टमेंट कीजिए। एंड आपको मैंने इसके जो दो अपडेट था लीगल एक्शन का वो बता दिया है। सो अब आपको कोई भी न्यू इन्वेस्टर हो तो उसके, उसके बारे में ज़रूर पता होना चाहिए। तो चैनल को किया फर्स्ट टाइम विजिट प्लीज कर लीजिए subscribe. Thank you so much.